Hello aspirants, welcome to WelPrep Education. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का WelPrep Education में। गाइस आज बात करेंगे एक ऐसे रिजल्ट की, एक ऐसे न्यूज़ की, ठीक है, जिसका वेट काफ़ी टाइम से था, ठीक है, और बहुत से लोगों को पता चल गया होगा CBSE JUNIOR ASSISTANT, STENOGRAPHER और SENIOR ASSISTANT का जो रिजल्ट है वो वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। जी हाँ गाइस, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप लोग। जिसने नहीं पता है जिसको, ठीक है, जिन लोगों ने देख लिया है ऑलरेडी वो ठीक है, लेकिन जिसने नहीं पता है जिसको इसके बारे में, तो इसका जो रिजल्ट है वो वेबसाइट पर अपलोड हो गया है गाइस, ठीक है। तो काफ़ी टाइम से जो है अवेटेड रिजल्ट था ये। तो रिजल्ट का जो, अ, पीडीएफ का लिंक होगा वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अ, डाल दे रहा हूँ, तो वहाँ से आप लोग जो है उसको डाउनलोड करके अपना नाम देख सकते हैं। हो सकता है सर्च ना हो पाए क्योंकि पीडीएफ फाइल है, स्कैन कॉपी है, तो वहाँ पर शायद आप अपना रोल नंबर या अपने नाम से सर्च ना कर पाएँ अपने रिजल्ट को, राइट। तो गाइज़ ये जो, अ, रिजल्ट आया है आपका 27/10/2020 की डेट से आया है, ठीक है। अ, अपलोड लेकिन ये आज ही हुआ है सुबह, ठीक है। तो इसमें जो है SENIOR ASSISTANT की टोटल 60 पोस्ट थी और STENOGRAPHER की 25 पोस्ट थी इस वैकेंसी में, JUNIOR ASSISTANT की 204 पोस्ट थी, ठीक है। तो लगभग 10 गुना, ठीक है, लगभग 10 गुना या उससे थोड़ा सा ज़्यादा उन लोगों ने जो है कैंडिडेट्स को बुलाया हुआ है अगले स्किल टेस्ट के लिए, राइट। तो गाइज़, अ, जिन लोगों का इसमें सिलेक्शन हो गया है उनको मैं बोलता हूँ ऑल the best for अगले लेवल के लिए, लेकिन जिनका नहीं हुआ है तो निराश होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अपॉर्चुनिटीज़ बहुत हैं, क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो मैं, अ, अपडेट करता रहता हूँ आप लोगों को वीडियोज़ के थ्रू, तो बिल्कुल भी निराश होने की ज़रूरत नहीं है जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है। कई लोगों ने मेरे को कहा कि मेरे इतने अटैम्प्ट मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया। So guys don't be, uh, depressed of that, uh, that you have not taken selection in this, uh, particular examination. Maybe God has, uh, you know reserved some special vacancy, some, uh, uh, such vacancy which is higher than this particular vacancy, right? So आप लोग जो है बिल्कुल अपनी जो है तैयारी करते रहें और इससे बिल्कुल भी निराश ना हो, क्योंकि देखिए, अ, इसमें थोड़ी, अ, बहुत जहाँ पे वैकेंसीज होती हैं, कम वैकेंसीज होती हैं, वहाँ पर सिलेक्शन लेना भी, अ, थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। तो आप लोगों को अगर तैयारी करनी है तो ऐसी बहुत सारी पोस्ट होती है, ऐसी बहुत सारे एग्जाम्स होते हैं जिनमें काफ़ी सारी वैकेंसीज होती हैं, तो वहाँ पर आप लोग ट्राई करें, क्योंकि यहाँ पर लक की ही बात होती है गाइस, बिल्कुल ठीक है। पॉइंट फाइव एक नंबर से दो नंबर से ही काफ़ी ज़्यादा लोग पीछे हो जाते हैं ऐसी वैकेंसीज में जहाँ पर कम वैकेंसीज होती हैं, राइट। तो आप लोग बिल्कुल भी डिप्रेस ना हो और कोई भी कन्फ्यूजन के लिए आप लोग कमेंट कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में, राइट। सो आज बात करते हैं इस रिजल्ट की। तो वेबसाइट पर रिजल्ट अपलोडेड है और इसका सीबीटी हुआ था जो उनकी पर्टिकुलर डेट्स दी हुई हैं। SENIOR ASSISTANT का जनवरी में हुआ था 30 जनवरी को, JUNIOR ASSISTANT का 29-30 को हुआ था और STENOGRAPHER का 31 जनवरी को हुआ था, ठीक है। तो काफ़ी टाइम बाद जो है इसका रिजल्ट आया है और इस तरीके से नेम्स दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। जैसे SENIOR ASSISTANT का रिजल्ट आप देख रहे हैं, मैं पूरा यहाँ पर स्क्रीनशॉट नहीं दिखा रहा हूँ आपको, ठीक है, एक टोटल दिखा रहा हूँ कि लास्ट में देखिए 680 SENIOR ASSISTANT के लिए 680 लोगों को बुलाया गया है स्किल टेस्ट के लिए STENOGRAPHER में।
तीन सौ सत्ताईस बच्चों को बुलाया गया है। और JUNIOR ASSISTANT की अगर बात करें यहाँ पर को तो बाईस सौ पाँच, बाईस सौ पाँच कैंडिडेट्स को बुलाया गया है इस पर्टिकुलर एग्जाम के स्किल टेस्ट के लिए, राइट। सो गाइस, कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं, उनको देख लेते हैं। लिखा हुआ है कि जो भी, अम, स्किल टेस्ट का डेट होगा वो इन्फॉर्म किया जाएगा बाद में, ठीक है। और जो भी मार्क्स हैं कैंडिडेट्स के और कट ऑफ मार्क्स हैं वो इस प्रोसेस के कंप्लीट होने के बाद, ठीक है, इस वैकेंसी के कंप्लीट होने के बाद या फाइनल रिजल्ट के डिक्लेयर होने के बाद ही बताया जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद तो यही कि काफ़ी ज़्यादा हाई कट ऑफ गई हुई है इसकी, क्योंकि जैसा कि मेरे को फीडबैक मिला बच्चों से तो उस हिसाब से मुझे लगता है कि काफ़ी अच्छा खासा कट ऑफ गया होगा इसका, राइट। तो वो भी जब भी अपलोड होता है तो हम, अ, उसकी डिटेल भी देते रहेंगे वेबसाइट, अ, अपने चैनल के थ्रू। और कोई डाउट हो तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। सिलेक्शन हुआ है तो all the best for the next level, अगर नहीं हुआ है तो मैं यही बोलूँगा डरने की ज़रूरत नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, कुछ स्पेशल भगवान ने आपके लिए रखा है, बस आप अपनी उम्मीद मत छोड़िए, अपनी मेहनत मत छोड़िए, एक ना एक दिन सफलता जरूर मिलेगी, जिसका जितना ज़्यादा उदाहरण मैं हूँ आपके सामने, right. So all the best guys, bye bye, take care.